तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप india post payment bank में ज़ीरो बैलेंस के साथ फ्री में खाता खोल सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आप कोई स्टेप्स मिस करोगे तो आपका खाता खुलने में थोड़ा प्रॉब्लम आपको यहाँ पे फेस करना आपको पड़ सकता है, लेकिन वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं।
Audio Jungle. Audio Jungle.
तो दोस्तों india post payment bank में ज़ीरो बैलेंस के साथ खाता खोलने के लिए प्ले स्टोर पे जाना होगा और यहाँ पे सर्च कीजिए india post payment bank, ठीक है। एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। अब इसके बाद कुछ परमिशन ये सॉफ्टवेयर मांगने वाला है तो इसको आपको ग्रांट कर देना है। ओके, अगर आपका कोई नया खाता है तो आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हो। हमें यहाँ पे खाता खोलना है इसलिए हम नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर जिस मोबाइल नंबर को आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो उस मोबाइल नंबर को डाल दीजिए। उसके बाद आपका जो पैन का डाटा है उसको आपको डाल देना है, तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। अब ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको अपना आधार का जो नंबर है वो यहाँ पे दो बार देना पड़ेगा और नीचे एक बार आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। यानी आधार कार्ड नंबर जो है इसको आपको दो बार आपको प्रोवाइड करना पड़ता है। आधार को यहाँ पे वेरीफाई किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो निचला सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है इस पर आपको एनेबल कर देना है, ठीक है। इसके बाद आपका आधार का जो वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन है दोस्तों, इसके लिए ओटीपी आपको यहाँ पे मांगा जाएगा, तो आपको यहाँ पे ओटीपी जो है वो दे देना है, तो आपका आधार वेरिफिकेशन यहाँ पे सक्सेसफुली हो जाएगा। अब यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उन ऑप्शन को आपको यहाँ पे आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो, ठीक है, आपका पैन का एड्रेस का जो प्रूफ है वो भी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। कोई प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पे नहीं आती है, ये जल्दी जल्दी यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको इन्फॉर्मेशन सभी आपको फिलअप कर देना है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आपका नेशनलिज्म कहाँ पे है, आप मैरिड हो कि अनमैरिड हो, उसके बाद आप सैलरीड हो या फिर स्टूडेंट हो, जिस प्रकार से हो वो जानकारी दोस्तों आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है। उसके बाद आपका ग्रॉस एनुअल इनकम जो है, ठीक है, ईयरली इनकम जो है वो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद ये भी आपका हो जाएगा। उसके बाद आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो भी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। इस प्रकार से आपकी जो जानकारी है दोस्तों यहाँ पे सेव हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको पोस्टल से आपको बैंक का जो स्टेटमेंट वो चाहिए या फिर ऑनलाइन चाहिए, ये आपको यहाँ पे देख लेना है, ठीक है। उसके बाद I agree to receive जो है डीबीटी, ये भी आपको यहाँ पे आप कर दोगे तो ये हो जाएगा। उसके बाद मोबाइल बैंकिंग पर आप क्लिक कीजिए, ठीक है। तो मोबाइल बैंकिंग के लिए ऐप के लिए ये आपको मिल जाएगा। तो मोबाइल बैंकिंग जो है इसको आपको एनेबल कर लेना है। उसके बाद फिर से आपको एक ओटीपी मांगा जाएगा, ये आधार नंबर पर ही आपका ओटीपी जो है दोस्तों आ जाएगा, ठीक है। यानी आधार का जहाँ पे आपने मोबाइल नंबर लिंक किया है वहाँ पे ये ओटीपी आ जाता है। तो इस प्रकार से आपका जो खाता है दोस्तों यहाँ पे खुलने में, अभी या इसका आपको एक स्क्रीनशॉट लेना है क्योंकि कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर हमें ऐप में लॉगिन करने के लिए यहाँ पे ज़रूरी होता है। तो एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद गो टू होम पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे जो आपका अकाउंट नंबर है, ठीक है, आपने जो स्क्रीनशॉट लिया हुआ है, अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं लेते तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन अगर आप स्क्रीनशॉट लोगे तो कोई प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं होने वाला है। तो अकाउंट नंबर जो है वो दोस्तों आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये जो सब इंफॉर्मेशन है, अकाउंट नंबर हो, कस्टमर आईडी हो, डेट ऑफ बर्थ जो हो, या फिर जो मोबाइल नंबर से हमने यहाँ पे लॉगिन किया था, ये सभी मैं यहाँ पे फिलअप कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट से आपको मैं यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट करके दिखा रहा हूँ क्योंकि कम समय में आपको ज़्यादा जानकारी दे सकूँ। तो इस प्रकार से आपका कस्टमर आईडी, अकाउंट नंबर, ये सब यहाँ पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको एम पिन जो है सेट करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो चार डिजिट का एम पिन जो है आप ध्यान में रख सकते हो। इस प्रकार से जो एम पिन है इसको सेट कीजिए। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जो मोबाइल नंबर को आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। लॉगिन के लिए आप यहाँ पे एम पिन को डालोगे तो आपका दोस्तों यहाँ पे इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक जो है जीरो रुपीज़ के साथ यहाँ पे आपका खाता खुल जाएगा। आपको एक आईएफएससी कोड मिलेगा। आप स्कैन एंड पे यूज़ कर सकते हो, भीम यूपीआई कर सकते हो, पे बिल जो है, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो, तो जो भी बिल हो आप यहाँ पे ले सकते हो। आपको एक यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक डेबिट कार्ड जो है वो भी आपको मिलेगा। इसके लिए आपको यहाँ पे ऑनलाइन जो है आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से खाली आप पाँच मिनट में आपका इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का जो यहाँ पे जो आपको खाता जो है आप यहाँ पे खोल सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं आने वाली है। तो दोस्तों ये video आपको कैसा लगा है ये कमेंट में आपको आप लिखना मत भूलिएगा। ये video अगर आपको अच्छा लगा तो इस video को लाइक कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और इस video को शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए video में, तब तक के लिए नमस्कार।